आज बनाते हैं Paneer Gulkand Modak Ganesh Chaturthi Special. आज मैंने पनीर गुलकंद लड्डू बनाया है। तो उसके लिए हम लेंगे डेढ़ सौ ग्राम जितना paneer. paneer को अच्छे से घीस लेंगे और एक पैन में ले लेंगे। उसके अंदर हम लेंगे milk powder और थोड़ी सी मलाई, घर के ही दूध की मलाई थी, और थोड़ा सा दूध जो नॉर्मल टेम्परेचर वाला है वैसा मैंने यूज़ किया है। स्लो फ्लेम पे हम सारी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। मिक्स हो जाने के बाद हम ऐड करेंगे थोड़ी सी शक्कर। शक्कर यहाँ पे मैंने चार चम्मच जितनी ली है, आप अपने हिसाब से थोड़ी ज़्यादा या कम कर सकते हो। शक्कर लेके हम फिर से उसको मिक्स करके पकाएंगे। तो धीरे धीरे करके हम मिक्स कर देंगे और स्लो फ्लेम पे ही हम पकाएंगे। तो, तो यहाँ पे आठ से दस मिनट में हमारा मिक्सचर है गाढ़ा हो जाएगा। जब तक गाढ़ा ना हो तब तक हम उसको पकाते रहेंगे और स्लो फ्लेम पे ही हम पकाएंगे। तो धीरे धीरे करके ये हमारा मिक्सचर गाढ़ा होता जाएगा। अब ये हमारा मिक्सचर है वो गाढ़ा हो गया है स्टेज में आठ से दस मिनट में। तो हम ऐड करेंगे केसर को मैंने गरम दूध में भिगोया था सात से आठ धागे को, तो वो मैं यहाँ पे दो चम्मच जितना वो ऐड कर रही हूँ। और फिर से हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और स्टव ऑफ कर देंगे। तो ये हमारा बढ़िया सा मिक्सचर बन के रेडी हो गया है। अब उसको ठंडा होने के लिए रख देंगे और ठंडा हो जाने के बाद हम ऐड करेंगे पिस्ता का चूरा। मैंने कोरसली पिस्ता को ग्राइंड कर लिया था, वो ऐड करेंगे थोड़ा सा, ये टोटली ऑप्शनल है। और थोड़ा सा इलायची का पाउडर ऐड करते हैं। सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और एक मोल्ड लेंगे, उसमें थोड़ा सा ये मिक्सचर फिल करेंगे और हल्का सा प्रेस करते रहेंगे। और एक चम्मच जितना मैंने यहाँ पे गुलकंद बीच में रखा है स्टफिंग में, और ऊपर से फिर से हम paneer का मिक्सचर ऐड करते हैं और अच्छे से प्रेस करके हम मोल्ड को डिमोल्ड कर देंगे केयरफुली। तो सारे लड्डू हम ऐसे ही बनाएंगे। तो ये ऊपर से थोड़ा सा पिस्ता पाउडर स्प्रिंकल कर देंगे और रोज़ पेटल से गार्निश करते हैं। तो ये हमारा बढ़िया सा Modak बन के रेडी है, Paneer Gulkand Modak. आप भी जरूर ट्राई करना।